बड़ी बड़ी बातें, बड़े बड़े दृष्टांत, बड़े बड़े कागज। जयराम जी बता रहे थे, जयराम रमेश के पांच लाख डाउनलोड हुआ हमारा घोषणा पत्र, वो सब गया किनारे, उस पर रख के दाल मोट खा लेंगे अब लोग। एक ही घोषणा बची अब खड़गे जी की, दस किलो दस किलो दस किलो। नहीं, ऐसी आवाजें मंडी में सुनाई देती है क्या? सुबह सुबह चले जाओ सब्जी लेने तो ऐसी आवाज आती है, दस किलो दस किलो दस किलो। बोले ये पसेरी देंगे हम, दो पसेरी देंगे, आ जाओ। ये ना, तो फिर बड़ी बड़ी सैद्धांतिक बातें क्यों की थी देश दुनिया की? अरे भाई पहले दिन बोल देते, राहुल गांधी से बुलवा देते कि भाई पांच दे रहे हैं हम दस देंगे, आ जाओ, चुनाव खत्म, टाटा बाय बाय, फिनिश हो गया, खटाक बाय। नहीं, ज्यादा आराम रहता है सबके लिए। ये दुनिया की बात है, हम लोगों के लिए भी कॉपी लिखना मुश्किल। क्या कहां कहां भाषण दे रहे सब लोग? भाई एक ही लाइन पर कहते हैं ये पांच दे रहे हैं हम दस, फिर ये हो सकता है ये पंद्रह कर देते, ऋचा राजपूत की पार्टी पंद्रह कह देती, और अरविंद केजरीवाल का भरोसा नहीं, वो अकेले बीस कह दे, उनको कौन रोक लेगा? अमित शाह से किसी ने पूछा कि अरविंद केजरीवाल ने एक अपनी गारंटी दी है अशोक जी कि पूरे देश में फ्री बिजली चार जून के बाद, तो उनने पूछा, उन्होंने कहा कि अमित अरविंद केजरीवाल कुल बाईस सीटों पर चुनाव लड़ रहे उनकी पार्टी, वो क्या गारंटी देंगे? उनकी गारंटी चलेगा देश, बाईस पे तो चुनाव ही लड़ रहे है ना। ये भी एक सच सच है, ये भी एक सत्य है। दो बातें बड़ी महत्वपूर्ण है। एक, तकी साहब ने कहा कि माल स्वाति मालीवाल ने लिखित रिपोर्ट नहीं दी। वो ये भूल गए कि स्वाति मालीवाल ने जो टेलीफोन पर बोला थाने को, थाना उसको लिखता है कागज पर कि क्या बताया गया और किसके नंबर से बताया गया, कौन बोल रहा था, वो प्रमाण होता है मित्र। एक दूसरी बात, स्वाति मालीवाल ने यह भी कहां कहा कि हमारे साथ मारपीट नहीं हुई, बोला क्या नहीं? आपके तो दो लोग गए थे मनाने, स्वाति मालीवाल तो नहीं मानी। अब एक तीसरी बात और लिख लो, इधर कुआं उधर खाई भैया, या तो विभव या मालीवाल, दो में से एक विस्फोट करेगा जरूर। क्या लिख लो, ये मेरी सामान्य समझ कह रही है। और एक जून से पहले हो जाएगा कार्यक्रम, पंचम अध्याय समाप्त हो जाएगा कथा का और पंजीरी बढ़ जाएगी, लिख लो।
ये जो आपकी हसरत है ना आम आदमी पार्टी की कि मालीवाल ने तो कुछ नहीं कहा, ये हसरत भी जल्दी पूरी हो जाएगी, ऐसा मुझे लग रहा है। आज स्वाति मालीवाल के निवास पर दिल्ली पुलिस गई थी पूछताछ करने। अब पूछताछ में क्या निकला है उसका इंतजार कर लीजिए, सामने आ जाएगा। और दूसरी बात मैं कहूंगा कि जो बात अरविंद जी ने तिहाड़ से निकलने के बाद एक शगुफा छोड़ा और आज लखनऊ में आकर उसको दोहराया कि न मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे और न योगी मुख्यमंत्री रहेंगे, इस शगुफे के पास प्राणवायु नहीं है, ये शगुफा टिक नहीं सकता। मोदी जी ने बोल दिया वो तो अलग बात है। आप बताइए, इतनी समझ सबको है कि जो मुख्यमंत्री लगातार अपने पार्टी के सबसे बड़े नेता और देश के प्रधानमंत्री का सार्वजनिक मंचों पर प्रशस्त प्रमाण पत्र पा रहा है प्रशंसा का, उसको कौन माई गलाल हटा देगा? कौन हटा देगा? केजरीवाल हटा देंगे। और दूसरी चीज, और दूसरी चीज, अब योगी आदित्यनाथ, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, जो व्यक्ति रिजल्ट दे रहा है उसको कोई क्यों हटाता है, क्यों हटाएगा? सबको रिजल्ट चाहिए। तीसरी बात, मोदी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। निश्चित तौर पर केजरीवाल जी ने जब ये सोचा होगा कि मैं ऐसी बात कहूंगा तो देश हिल जाएगा, लेकिन देश हिला क्यों नहीं? इस पर भी सोचा जाना चाहिए कि देश हिला क्यों नहीं, क्योंकि केजरीवाल जी की विश्वसनीयता नहीं है वाणी की। उन्होंने जितनों को चोर कहा उनमें से नब्बे फीसदी से वो माफी मांग लिए लिख के, लिख के। उन्होंने जितनों को चोर कहा उनके साथ अलायंस कर लिया। इसलिए अरविंद जी की विश्वसनीयता का संकट है, वरना इतना बड़ा बात कोई बोले और देश में सुगबुगाहट नहीं, जुम्बिश नहीं, कोई सोचने की बात है ना। कंठ से बात नहीं बनती, ऋषि बोले शब्द तो मंत्र हो जाता है और सामान्य व्यक्ति शब्द बोले तो शब्द ही रहता है, ठीक। और कोई धूर्त बोले तो गाली हो जाता है, वही शब्द है तो शब्द ना, अक्षर। कंठ किसका है, उसकी विश्वसनीयता कितनी है देश में, यह महत्वपूर्ण विषय है। अन्यथा इतनी बड़ी बात, इस पर कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक चर्चा नहीं हो जाती, हंगामा नहीं हो रहा होता। लेकिन मोदी को चाहने वाले भी जानते हैं कि केजरीवाल के कहे में दम नहीं, ना, इसीलिए कहीं कोई चर्चा नहीं, कहीं कोई बात नहीं।
और तीसरी बात, जिस योजना की आपने पाँच वर्ष निंदा, तीन वर्ष, चार वर्ष निंदा की जब से देना शुरू किया आ, मोदी की सरकार ने पाँच किलो राशन, और आपने कहा कि देश को गलत रास्ते पर ले जा रही है भाजपा की सरकार, अचानक चार चरण का चुनाव हो जाने के बाद आपने उसका डबल डोज करके ऑफर कर दे दिया। बोले ये पाँच दे रहे हम दस दे रहे। अगर यही था तो पहले दिन ये बोल देते, बात खत्म हो जाती, चुनाव भी इतने अभयारण्य में नहीं घूमता। बोल देते भाई पांच ये दे रहे, दस हम देंगे, प्रचार खत्म, जनता तय कर लेती। एक चीज कह के बात समाप्त करूंगा। उन्नीस के चुनाव में अशोक जी को भी याद होगा और ऋचा को भी, मनीष भाई को भी और तकी साहब को भी, उन्नीस के चुनाव में राहुल जी, राहुल गांधी जी ने कहा कि हम हर किसान को बहत्तर हजार रुपया साल देंगे नगद, यानी छह हजार रुपया महीना। कितना? छह हजार रुपया महीना। उस वक्त नरेंद्र मोदी की सरकार किसान को छह हजार रुपया साल दे रही थी। क्या? यानी मोदी दे रहे साल में छह हजार, राहुल जी कह रहे थे खटाखट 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 बहत्तर हजार रुपया साल में खटाखट। जनता ने कहा ना भैया इस खटाखट वाले पे भरोसा नहीं हमको, छह हजार ठीक। ये विश्वसनीयता का उदाहरण है। अन्यथा बहत्तर हजार वाले के इतना वोट मिलता कि जवाहरलाल नेहरू पीछे छूट जाते। नहीं, लेकिन नहीं मिला। राहुल गांधी को खुद ही वोट नहीं मिला, वो खुद ही हार गए। जिसने बहत्तर हजार रुपया खटाखट खटाखट देने की बात कही वो खुद चुनाव हार गया। इसका मतलब जनता ने फटाफट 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 भरोसा नहीं किया, खटाखट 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 पे। कितनी भी लुभावनी योजना ले आइए मनीष बाबू, मान लीजिए कल को कोई आदमी खड़ा हो जाए अचानक से एक पार्टी बना के, सुलगती चट्टान धधकती बारूद राष्ट्रीय पार्टी बना के, और घोषणा कर दे कि जो हमें वोट देगा उसको एक चार पहिया गाड़ी देंगे, तो वो जीत जाएगा चुनाव। आदमी ये भी देखता है कि जो कह रहा है उसकी स्थिति परिस्थिति क्या है, उसकी विश्वसनीयता क्या है, उसका पूर्व का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। नहीं, चुनाव इसी पर आके टिकता है मित्र। जनता आपके कहे पर तभी भरोसा करती है जब आपको विश्वसनीय माने, अन्यथा आप मुद्दा उठा सकते हैं, मुद्दा टिकेगा नहीं, ये जान लीजिए। धन्यवाद।
Where the software engineer meets the cool UI UX designer, meets the gifted content writer. To create the big dream, the world comes together at Sharda University. So where are you?
केसरिया से मन जोगी हुआ रे।
दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे केसरिया से मन जोगी हुआ।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल, बोलो जुबां केसरी।
हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही।
मान गए बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों?
आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है।
घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर एक। UltraTech, India's number one cement.
झंझनाहट से जल्द आराम पाएं। सेंसोडाइन रैपिड रिलीफ के साथ।
Come, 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 my love, please don't say no, baby. Come, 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 my love.
V-Guard के air coolers extra large cooling pads के साथ जो अच्छे अच्छों को ठंडा करे। V-Guard air coolers, long lasting cooling.
Where the software engineer meets the gifted content writer, meets the cool UI UX designer, meets the talented photographer to create the big dream. The world comes together at Sharda University. So where are you?
कई बार राजनीतिक दल और उनके नेता ऐसी किसी घटना को अंजाम दे जाते हैं जो उनके लिए बाद में गले की फांस बन जाए। मुझे लगता है स्वाति मालीवाल का प्रसंग आम आदमी पार्टी के लिए वैसा ही है, क्योंकि जहां घटना घटी वो निवास है अरविंद केजरीवाल का, दिल्ली के मुख्यमंत्री का, और जिस व्यक्ति पर आरोप लगा और आम आदमी पार्टी के सांसद ने जिस आरोप को सार्वजनिक तौर पर स्वीकार किया कि हाँ मुख्यमंत्री के ड्राइंग रूम में स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट हुई और विभव ने की, उसी विभव को लेकर अरविंद केजरीवाल जी आज लखनऊ गए, अपने साथ रख घुमा रहे हैं विभव को और कह रहे हैं हम संविधान बचाने निकले हैं, देश बचाने निकले हैं, लोकतंत्र बचाने निकले हैं। स्वाति मालीवाल के साथ शारीरिक हिंसा करने के आरोपी विभव को लखनऊ यात्रा कराना संविधान बचाना है, लोकतंत्र बचाना है, देश बचाना है, ये फैसला देश को करना है। नमस्कार।
V-Guard presents Ab Uttar Chahiye, co-powered by Sensodyne and Vimal. Bolo Zuba Kesari. Sharda University, the world comes together at Sharda. Admissions now open.